कंट्रोल ए का क्या यूज होता है, कंट्रोल बी का क्या यूज होता है, कंट्रोल सी को कैसे यूज किया जाता है और कंट्रोल डी को कैसे यूज किया जाता है। आज हम यहाँ कंट्रोल के साथ ए से लेकर के जेड तक की सभी शॉर्टकट की को विद एग्जाम्पल के एक एक यहाँ पे explain करने वाले हैं। दोस्तों मेरी आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, आप वीडियो को skip बिल्कुल भी मत करना, क्योंकि अगर आप वीडियो को skip करोगे तो, तो कोई भी शॉर्टकट की छूट सकती है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम राजेंद्र भास्कर है और मैं आज आपके लिए कंट्रोल के साथ ए से लेकर जेड तक की सभी शॉर्टकट की को लेकर आया हूं। अगर दोस्तों आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना तथा साथ आने वाले बेल आइकन पे जरूर प्रेस करना, जिससे हमारे आगे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास क्या आता है, कंट्रोल ए आता है। कंट्रोल ए के आगे देखो हमने क्या लिखा हुआ है, सेलेक्ट ऑल, सभी पेज को एक साथ सेलेक्ट करने के लिए, मतलब कि सभी पेज को एक साथ। तो मैं इसका एग्जांपल बताता हूं आप, जैसे यहाँ पे हमने कुछ टाइप कर रखा, अब यहाँ पे आप या तो इसको पूरे को माउस से सिलेक्ट करो या फिर आप कंट्रोल की को प्रेस करके रखो और ए प्रेस कर, पूरा सिलेक्ट हो गया। ये तो हमारा सिलेक्ट करना। फिर देखो तो हम चलते हैं वापस, हमारी दूसरी शॉर्टकट की कौन सी आती है, कंट्रोल बी। कंट्रोल बी क्या कहता है हमें, टेक्स्ट को गहरा, डार्क या बोल्ड करने के लिए। मतलब ये देखो मैं आपको दिखाता हूं, जैसे आपको ये टेक्स्ट है, इस टेक्स्ट को हमें क्या करना है, बोल्ड करना है या कंट्रोल बी यूज करना है यहाँ पे। तो देखो कंट्रोल और बी मैं प्रेस करता हूं, ये देखो पहले से थोड़ा क्या हो जाएगा, ये देखो पहले से क्या हो गया, डार्क हो गया, हो गया। अब देखो या तो आप कंट्रोल बी प्रेस करो या फिर यहां से आप बी को यूज कर सकते हो, देखो वो सेम ही है। फिर आगे बढ़ते हैं, हमारे पास थर्ड शॉर्टकट की क्या आती है, कंट्रोल सी आती है। कंट्रोल सी में क्या लिखा हुआ है, सिलेक्टेड टेक्स्ट को कॉपी करने के लिए, मतलब जो टेक्स्ट हमने सिलेक्ट कर रखा है इस टेक्स्ट को, जैसे ये हमने सिलेक्ट यहां से लिखो यहां तक का हमने सिलेक्ट कर लिया, इसको क्या करने का काम आएगा, कॉपी करने के लिए। जैसे देखो मैंने यहाँ पे इसको कंट्रोल और सी प्रेस कर दिया, ये कॉपी हो चुका है। अब पेस्ट करने की शॉर्टकट की हमारे पास आगे आएगी, लेकिन एक बार हम इसको यहाँ पे आपको करके दिखाते हैं कि ये कॉपी हुआ या नहीं हुआ, आपको पता नहीं चल रहा होगा। ये देखो एंटर की प्रेस की हमने और यहाँ पे कंट्रोल और वी पेस्ट करने की आती है, ये देखो सेम आ गया दोबारा, ये होता है कंट्रोल सी। फिर हम आगे बढ़ते हैं, हमारे पास क्या आता है, कंट्रोल डी। कंट्रोल डी में क्या लिखा हुआ है, फॉन्ट डायलॉग बॉक्स ओपन करने के लिए या डुप्लीकेट इमेज। जैसे देखो मैं कंट्रोल डी प्रेस करता हूं यहाँ पे और ये देखो फॉन्ट डायलॉग बॉक्स ओपन हो गया, जिसके द्वारा आप यहाँ से कोई भी फॉन्ट को यूज कर सकते हो, जो भी फॉन्ट आपको अच्छा लगे यहाँ से आप उसको उठा सकते हो। इधर से उनको इटालिक बोर्ड भी है, यहाँ पे आपको उसकी साइज भी लिखी हुई है। फिर इसके अंदर इमेज का भी आता है, देखो मैं आपको यहाँ पे एक क्लिप आर्ट जैसे एक इमेज डाल के दिखाता हूं मैं आपको, जैसे ये इमेज आ गई। अब जैसे हमने यहाँ पे इमेज के ऊपर क्लिक कर रखा है और फिर हम कंट्रोल डी को प्रेस करते हैं तो देखो आपका फॉन्ट डायलॉग बॉक्स ओपन नहीं होगा, क्या होगा, इमेज की एक फोटोकॉपी तैयार हो जाएगी। ये देखो दोबारा करेंगे कंट्रोल डी, फिर देखो इमेज की फोटोकॉपी तैयार हो रही है। अब यहाँ पे देखो मैंने टेक्स्ट पे क्लिक कर दिया ना, अब उसके बाद में कंट्रोल डी दबाएंगे तो हमारा क्या आएगा, फॉन्ट खुल के आएगा। आगे चलते हैं हमारे पास क्या आता है, कंट्रोल प्लस ई आता है। कंट्रोल प्लस ई क्या होता है, पेज का सेंटर अलाइनमेंट सेट करने का काम आता है, मतलब सिलेक्टेड टेक्स्ट को पेज के बीचों बीच लाने का काम करता है। जैसे देखो यहाँ पे हम इसको लाते हैं और ये देखो इसको यहाँ से हम क्लोज कर देते हैं। अब ये देखो अब हमने पहले इसको कंट्रोल ए से सिलेक्ट किया और फिर क्या करेंगे, कंट्रोल और ई प्रेस कर देंगे। देखो ये देखो जो लाइनें हमारी इधर थी वो सभी क्या आ चुकी है, देखो बीच में आ चुकी है, दोनों तरफ बिल्कुल इक्वल स्पेस आ रहा है हर लाइन के। ये देखो यहाँ भी बिल्कुल इतना ही स्पेस है जितना इधर है, मतलब सभी को बीच में लाने का काम करता है। फिर उसके आगे बढ़ते हमारे पास क्या आता है, कंट्रोल प्लस एफ आता है। कंट्रोल प्लस एफ क्या होता है, फाइंड करने के लिए, मतलब, मतलब लिखे हुए किसी वर्ड और टेक्स्ट को खोजने के लिए। जैसे देखो यहाँ पर आते हैं और हम कंट्रोल प्लस एफ को प्रेस किया और ये देखो यहाँ पे हम जैसे हमें क्या ढूंढना है, जैसे ये करंट लिखा हुआ है ये ढूंढना हमें, जैसे यहाँ पे हमने क्या लिख दिया, T U double R E N T current हमने लिख दिया। ये देखो जहां जहां भी करंट था वहां पे इसको क्या कर दिया इसने, अलग से उसको हाईलाइट कर दिया है। ये होता है क्या, कंट्रोल प्लस एफ होता है। अब हम आगे बढ़ते हैं, हमारे पास क्या आता है, कंट्रोल प्लस जी आता है, जिसका मतलब क्या होता है, गो टू, मतलब किसी विशेष पेज या लाइन पे जाने के लिए इसका यूज किया जाता है। किसका, कंट्रोल प्लस जी का। तो यहाँ पे हमने गए, हमने क्या प्रेस किया, कंट्रोल प्रेस किया और जी प्रेस कर दिया। यह ये देखो हमारे पास आ गया। थोड़ा सा इसको जूम करते हैं, ये देखो यहाँ पे आपको क्या दिखाई दे रहा है, देखो page, section, line, bookmark, comment, footnote. तो देखो आप यहाँ से लाइन भी चूज कर सकते हो कि कौन सी लाइन में जाना है, या फिर आप पेज भी चूज कर सकते हो। देखो दोनों हम दिखाते हैं यहाँ पे आपको सबसे पहले। तो एक बार देखो स्क्रीन को थोड़ा सा छोटा कर देते हैं। अब यहाँ पे देखो पेज नंबर हमारा कौन सा चल रहा है, ये देखो पेज नंबर वन और फोर्थ है। यहाँ पे हम क्या करते हैं, पेज नंबर थ्री किया और हमने एंटर की प्रेस की, या फिर आप गो टू क्लिक करो, ये देखो पेज कौन सा आ गया, थ्री आ गया हमारे पास। तो ये होता है मतलब किसी पेज के ऊपर जाने के लिए। अब देखो जैसे हमारे पास हम पेज के सबसे ऊपरी ऊपर है, अब हमें कौन सी लाइन में आना है, जैसे इस थर्ड लाइन में आना है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इधर से हमने लाइन को सिलेक्ट किया और यहाँ से हमने क्या लिखा, थर्ड, और यहाँ से हम क्या कर देंगे, गो टू। ये देखो थर्ड लाइन पे कर्सर मूव करने लग गया, ये होता हमारा गो टू। उसके आगे बढ़ते हमारे पास क्या आता है, कंट्रोल प्लस एच, मतलब रिप्लेस करने के लिए, मतलब लिखे हुए टेक्स्ट की गलतियों को सुधारने के लिए। देखो क्या होता है, कंट्रोल प्लस एच, देखो मैं यहाँ पे प्रेस करता हूँ, ये देखो ये डायलॉग बॉक्स आपके सामने खुल के आया है। अब देखो थोड़ा सा इसको जूम करते हैं एक बार, ये देखो आया है। ये पूछ रहा है कि फाइंड what, आपको फाइंड क्या करना है, जैसे यहाँ पे पिक्चर लिखा हुआ है क्रिएट के आगे, इस पिक्चर की जगह मेरे को क्या करना है, दूसरा नाम लेना है। तो यहाँ पे मेरे को किसकी जगह लिखना है, पिक्चर्स की जगह। तो यहाँ पे मैं पिक्चर्स का नाम डालता हूँ, P I C T U R E S, pictures मैंने लिख दिया। अब पिक्चर्स की जगह लिखना क्या है मेरे को, मेरे को लिखना है जैसे कुछ भी आप लिख दो, जैसे मेरे को माई लिखना है यहाँ, जैसे कैपिटल में माई लिखना है तो कैपिटल किया, एम वाई माई कर दिया। और क्या करो, एक एक को करना है या फिर सभी को करना है, या तो आप एक बार तो जाओ कहाँ पे, फाइंड नेक्स्ट, फाइंड नेक्स्ट पे करते ही देखो इसको ब्लिंक करने लग गया। अब यहाँ पे हमने क्या कर देते हैं इसको रिप्लेस, ये देखो माई हो गया वहां पे। अब देखो दूसरी जगह आ गया, यहाँ भी अब आपको करना है तो ठीक है, नहीं करना तो आप नेक्स्ट पे जा सकते हो। नहीं यहाँ पे अगर हमें करना है तो ये देखो रिप्लेस हो गया, या फिर अगर सभी, सभी को एक साथ ही रिप्लेस करना है तो ये देखो रिप्लेस ऑल। ये देखो हो चुका हमारा। ये देखो सभी जगह माई आ ये देखो जहां जहां भी आपका पिक्चर्स लिखा हुआ था वहां वहां सभी जगह क्या आ गया, माई लिखकर आ चुका है। देखो अब आगे बढ़ते हैं, हमारे पास क्या आता है, हमारे पास आता है कंट्रोल प्लस आई, मतलब लिखे हुए टेक्स्ट को तिरछा करने के लिए या इटालिक करने के लिए। तो उसके लिए क्या होगा, देखो जैसे ये हमारा टेक्स्ट लिखा हुआ है, इस टेक्स्ट को हमें क्या करना है, इटालिक करना है। तो कंट्रोल प्रेस किया और आई प्रेस कर दिया। ये देखो दोस्तों पहले से थोड़ा सा क्या हो गया, तिरछा हो चुका है। ये देखो पहले वाले से थोड़ा सा तिरछा मिलेगा आपको। फिर आगे बढ़ते हैं, हमारे पास क्या आता है, कंट्रोल प्लस जे, मतलब जस्टिफाई, टेक्स्ट को लेफ्ट और राइट में बराबर करने के लिए। जैसे देखो पहले पूरे को क्या करो, कंट्रोल ए से सेलेक्ट किया और फिर कंट्रोल जे दबाते ही क्या होगा, इधर से और इधर से। देखो दोस्तों ये लाइनें तो थोड़ी बहुत है ना, ये देखो ये आगे पीछे जो लाइनें जा रही हैं ये सभी क्या हो जाएंगी, इक्वल हो जाएंगी। देखो कंट्रोल और जे प्रेस किया, ये देखो इक्वल हो गई बिल्कुल। जस्टिफाई के लिए यूज किया जाता है किसको, कंट्रोल प्लस जे को। फिर आगे बढ़ते हैं, हमारे पास क्या आता है, control plus K. Control plus K क्या होता है, Hyperlink, सेलेक्टेड टेक्स्ट पर लिंक ऐड किया जाता है। देखो Hyperlink क्या होता है, जैसे हमें क्या करते हैं, हम यहाँ ऊपर जाते हैं और जैसे ये यू है इसको हम थोड़ा सा अलग बना देते हैं। जैसे कंट्रोल बी किया, बोल्ड कर दिया और इसको आई से इटालिक कर दिया, इटालिक था पहले से ही, और हम इसको देखो थोड़ा सा कलर भी डाल देते हैं इसके अंदर। अब देखो ये देखो ये थोड़ा अलग हो गया। अब हम क्या चाहते हैं, इसके अंदर कोई लिंक डालना चाहते हैं कि जैसे इसके ऊपर क्लिक करें वो लिंक ओपन हो जाए फटाफट। तो इसको हमने सिलेक्ट किया और क्या करेंगे, कंट्रोल प्लस के प्रेस करेंगे। कंट्रोल प्लस के प्रेस करते ही देखो ये Hyperlink यहाँ पे ओपन हो गया। देखो मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ, ये देखो Hyperlink ओपन हो गया। अब यहाँ से आप जो भी आपको चाहिए लिंक बनाना है आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो, जो भी आपको फाइल फोल्डर में पड़ा वो हमने डॉक्यूमेंट के अंदर ही कोई उठा लेते हैं। जैसे देखो ये देखो जैसे कोई वीडियो पड़ा ये लगा सकते हो आप, कोई इमेज फाइल भी लगा सकते हो, कोई MS Word की फाइल भी लगा सकते हो, पीडीएफ भी लगा सकते हो आप। तो हमने यहाँ पे क्या लगा दिया, एक वीडियो फाइल को यहाँ पे हमने किया सिलेक्ट और ओके कर दिया। अब देखो अब इसको हम देखो अब यहाँ पर आप आओ, यू पे आते ही देखो आपको क्या दिखाई दे रहा है, control plus click to follow link. ये क्या कर रहा है आपको कि आप कंट्रोल की को प्रेस करके रखो, देखो कंट्रोल की को प्रेस करते ही शॉर्ट हैंड का साइन बन गया। अब यहाँ से आप क्या करो, माउस के लेफ्ट बटन को क्लिक करो, ये देखो क्लिक करते ही हमारा वीडियो यहाँ पे प्ले हो चुका है नीचे, ये देखो। तो ये होता है हमारा लिंक। फिर उसके बाद में आगे बढ़ते हैं, हमारे पास क्या आता है, हमारे पास कंट्रोल प्लस एल आता है, जो क्या करता है, लेफ्ट अलाइनमेंट करता है पेज का। जैसे देखो कंट्रोल ए से पूरे को सिलेक्ट किया हमने और क्या करेंगे, कंट्रोल एल को प्रेस करेंगे, ये देखो लेफ्ट साइड में आ गया पूरा हमारा। ये देखो राइट साइड में कम ज्यादा हो चुके हैं हमारे, लेकिन लेफ्ट साइड से सभी क्या हो चुके, इक्वल हो चुके। देखो इसके अपोजिट कंट्रोल आर होता है, देखो आर चला गया, ये कंट्रोल एल होता है, लेफ्ट से इक्वल हो गया। फिर उसके आगे बढ़ते हमारे पास क्या आता है, कंट्रोल प्लस एम आता है, जो क्या करता है आपका पैराग्राफ इंडेंट करने का काम करता है और पावर पॉइंट में न्यू स्लाइड को इंसर्ट करने के काम भी लिया जाता है इसको कंट्रोल प्लस एम को। देखो दोस्तों अब हम क्या करते हैं, देखो पूरे को सिलेक्ट कर रखा हमने, अब हम क्या करते हैं कंट्रोल और एम को देखो प्रेस करेंगे तो ये इंडेंट क्रिएट करेगा। देखो ये देखो ये देखो पूरे पेज को एक साथ इधर लेके जा रहा है। इसका उपयोग हम तब करते हैं जब हमें केवल हाफ पेज के ऊपर ही राइटिंग करनी होती है।
हाफ पेज को ब्लैंक छोड़ना होता है, तब हम इसको यूज करते हैं, किसको, इंडेंट को। फिर आप कहते हो कि इसका उपयोग किसमें किया जाता है, आपके पावर पॉइंट के अंदर किया जाता है। तो वो भी देखो यहाँ पे हम खोलते हैं, पावर पॉइंट को ओपन करते हैं। ये देखो पावर पॉइंट हमारा ओपन हो चुका है। अब इसके अंदर देखो कंट्रोल प्लस एम प्रेस करते देखो इधर हमारे पास कितनी स्लाइड है, पहले वन स्लाइड है। अब कंट्रोल प्लस एम करते ये देखो दूसरी आ गई, ये तीसरी आ गई, चौथी आ गई, इस तरीके से ये हमारी नई स्लाइडें आती है। फिर देखो डोंट सेव कर देते हैं इसको और इसको भी वापस हम कर देते हैं। ये देखो अब हम वापस चलते हैं, हमारी नेक्स्ट क्या आती है, control plus N, new page लाने के लिए, मतलब नया पेज ओपन करने के लिए। ये देखो जैसे यहाँ पे हम हैं और हमने क्या किया, कंट्रोल प्लस एन प्रेस किया, ये देखो ब्लैंक पेज हमारे सामने आ चुका है। ये होता है हमारा क्या, कंट्रोल प्लस एन, मतलब एक नया पेज आपको प्रोवाइड करवाएगा। अब देखो आगे बढ़ते हैं, हमारे पास क्या आता है, कंट्रोल प्लस ओ, मतलब सेव किए हुए पेज और डॉक्यूमेंट को ओपन करने का काम करता है। जैसे देखो यहाँ पे आते हैं हम और हमने क्या किया, कंट्रोल प्लस ओ को प्रेस किया, ये देखो हमारे पास ये खुल के आ गया। अब यहाँ से आप जो भी फाइल यहाँ से आप उठाना चाहो वो उठा सकते हैं। देखो ये देखो जैसे मैंने इसके ऊपर क्लिक किया और ओपन कर दिया, ये देखो ये फाइल हमारी कोई पहले से फाइल बनाई हुई थी, वो फाइल हमारी क्या हो चुकी है, ओपन होके हमारे सामने आ चुकी है। तो मतलब पहले से बनी हुई फाइल को ओपन करने के लिए कंट्रोल प्लस ओ का यूज किया जाता है। फिर उसके आगे बढ़ते हैं, हमारे पास क्या आता है, कंट्रोल प्लस पी आता है, जिसका मतलब क्या होता है, डॉक्यूमेंट को प्रिंट करने के लिए। जिसको देखो यहीं पर हम करके देख सकते हैं, कंट्रोल प्लस पी प्रेस किया, ये देखो प्रिंट आ चुका हमारा, ये हमारा प्रिंटर का नाम आ चुका है। ये हमसे पेज पूछ रहा है कि जो भी पेज आपको चाहिए करंट, वो सभी पेज प्रिंट निकालने हैं, या फिर आपको करंट पेज निकालना है, या फिर कोई सिलेक्शन किया हुआ पेज निकालना आपको, तो वो सभी आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। देखो दोस्तों अब आगे बढ़ते हैं, हमारे पास क्या आता है, कंट्रोल प्लस क्यू आता है। कंट्रोल प्लस क्यू किस लिए यूज किया जाता है, पैराग्राफ इंडेंट को हटाने के लिए। देखो मैं आपको बताता हूं, देखो जैसे देखो हमने कंट्रोल ए से पूरे को सिलेक्ट किया और कंट्रोल एम से जो हमने इंडेंट क्रिएट किया था, ये देखो पैराग्राफ का जो इंडेंट हमने क्रिएट किया था, उस इंडेंट को एक साथ क्लियर करने के लिए, हटाने के लिए हम किसका यूज करते हैं, कंट्रोल प्लस क्यू का यूज करते हैं। ये देखो कंट्रोल प्लस क्यू हमने यूज किया, ये देखो फटाफट हट गया एक ही स्टेप के अंदर। तो ये होता है कंट्रोल प्लस क्यू का यूज। फिर आगे बढ़ते हैं, हमारे पास क्या आता है, कंट्रोल प्लस आर आता है। कंट्रोल प्लस आर क्या होता है, राइट अलाइन और टेक्स्ट को राइट साइड में ले जाने के लिए, जिसको देखो अभी हमने थोड़ी देर पहले किया था, जैसे पूरे को कंट्रोल ए से सिलेक्ट किया और कंट्रोल आर प्रेस करेंगे तो देखो ये जो इधर जो हमें स्पेस दिखाई दे रहा है कम ज्यादा, और इधर देखो पूरा इक्वल दिखाई दे रहा है, तो ये इधर ये कम ज्यादा ना, ये कंट्रोल आर करते इधर इक्वल हो जाएगा और इधर आपका स्टार्टिंग में क्या हो जाएगा, कम ज्यादा हो जाएगा थोड़ा। ये देखो कंट्रोल प्लस आर करते राइट अलाइनमेंट कर देगा, पेज का राइट साइड जो है ना उसको बिल्कुल अलाइनमेंट कर देगा, उसका सेट बिल्कुल मतलब एक सीक्वेंस में कर देगा उसको। फिर हम आगे चलते हैं, हमारे पास क्या आता है, कंट्रोल प्लस एस, जिसका क्या यूज होता है, फाइल को सेव करने के लिए। तो देखो जैसे हम यहाँ पे आते हैं और हमने क्या प्रेस किया, कंट्रोल प्लस एस प्रेस करते ही ये देखो सेविंग डायलॉग बॉक्स हमारे सामने ओपन हो गया। जो भी आपका फाइल का नाम है वो यहाँ पे आप दे सकते हो, जो भी आपका फाइल नाम है, जैसे हमने F I L E file लिख दिया, यहाँ से आप उसका पाथ वगैरह जो भी सेट करना चाहो वो कर सकते हो। पीडीएफ में सेव करनी है या फिर आप डॉक्यूमेंट में ही करनी है, जो भी आप चाहो फॉर्मेट यहाँ से आप चूज कर सकते हो। और उसके बाद क्या कर रहे हो, यहाँ से सेव पे क्लिक कर देना। ये आपकी फ़ाइल सेव हो चुकी है दोस्तों। चलो आगे चलते हैं, हमारे पास क्या आता है? Control plus T hanging indent और ब्राउज़र पेज में नया टैब ओपन करने के लिए यूज़ किया जाता है। किसका? कंट्रोल प्लस टी का। ये देखो हम बताते हैं अभी आपको। इसको देखो हम कंट्रोल ए से पूरा हमने सिलेक्ट कर लिया। अब हम कंट्रोल टी का यूज़ करते हैं। देखो लेफ़्ट अलाइनमेंट में कर देते हैं सबसे पहले इसको एक बार। ये देखो, अब हम इसको क्या करते हैं? कंट्रोल टी यूज़ करते हैं। देखो, अरे एक पैराग्राफ की पहली लाइन को छोड़ करके बाकी सभी लाइनों को क्या करेगा ये? ये इंडेंट करेगा। देखो, ये देखो, ये होता है आपका हैंगिंग इंडेंट, मतलब पहली लाइन को हैंग करके उसके बाद की सभी लाइनों को क्या करेगा? इंडेंट करने का यूज़ करता है। ये होता है आपका हैंगिंग इंडेंट। फिर क्या करें आपको कि वेब ब्राउज़र पेज के अंदर नया टैब ओपन करने के लिए भी इसका यूज़ किया जाता है। जैसे हमारा एक टैब चल रहा है गूगल का, अब हमें दूसरा टैब चाहिए तो हम क्या करेंगे? कंट्रोल प्लस टी को यूज़ करेंगे। ये देखो दोस्तों, नया टैब ओपन हो गया। फिर हम कंट्रोल प्लस टी यूज़ किया, नया टैब ओपन हो गया। तो नया टैब ओपन करने के लिए भी कंट्रोल प्लस टी का यूज़ किया जाता है। इसको हम कंट्रोल जेड से वापस अंडू कर दिया हमने इसको। अब देखो उसके आगे बढ़ते हैं, हमारे पास क्या आता है? कंट्रोल प्लस यू, मतलब टेक्स्ट को अंडरलाइन करने के लिए। ये देखो दोस्तों, जैसे हमने इस पूरे पैराग्राफ को अंडरलाइन करना है तो कंट्रोल प्लस यू हमने प्रेस किया है, देखो पूरा अंडरलाइन हो चुका है। या फिर आपको कुछ एक ही, जैसे इतना ही आपको अंडरलाइन करना है तो इसको भी आप कंट्रोल प्लस यू से कर सकते हो। देखो हो चुका है। ये दोस्तों जो आपके सेंटर अलाइनमेंट है, Hyperlink है, आपके पैराग्राफ इंडेंट है, ये सभी को हमने हमारे MS Word के जो पहले के जो वीडियो है, जिनका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है, उनके अंदर आप जाकर के उनको सभी को आप देख सकते हो। उनके बारे में यहाँ पर आपके ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है इनके बारे में कि आपका Hyperlink क्या होता है, आपका जस्टिफाई क्या होता है, इटालिक क्या होता है, इन सभी के ऊपर हमने, या सेव क्या होता है, इन सभी के ऊपर हमने ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है। तो वहाँ से आप जाकर के पूरा देख सकते हो आप इनको कि Hyperlink कैसे यूज किया जाता है वो सभी। ठीक है दोस्तों, अब आगे बढ़ते हैं, हमारे पास क्या आता है? कंट्रोल प्लस वी आता है, कट व कॉपी किए हुए टेक्स्ट व इमेज को पेस्ट करने के लिए। देखिए दोस्तों, कट व कॉपी, तो कट का भी आपके पास आया नहीं, यहाँ पे आएगा देखो नीचे कंट्रोल प्लस एक्स, वहाँ बताएँगे। अभी देखो कट व कॉपी किए हुए टेक्स्ट को पेस्ट करने के लिए, ये देखो यहाँ से हमने इतने टेक्स्ट को हमने क्या कर लिया, कॉपी किया, कंट्रोल प्लस सी सेलेक्ट करने के बाद में, और यहाँ पे लाकर के हमने एंटर प्रेस किया और यहाँ पे हमने इसको, ये देखो अदर तक का हमने सेलेक्ट किया था वो यहाँ पे हमने पेस्ट कर दिया। ये होता हमारा क्या, पेस्ट की होती है कंट्रोल प्लस वी. आगे चलते हैं, हमारे पास क्या आता है, कंट्रोल प्लस डब्ल्यू, मतलब एक्टिव प्रोग्राम को बंद करने के लिए इसका यूज किया जाता है। तो देखिए दोस्तों क्या होता है, जैसे ये पेज हमारा एक्टिव पेज है, इस पे हम वर्क कर रहे हैं अभी, तो इस पेज को क्लोज करने के लिए किसका यूज किया जाएगा, control plus W shortcut key का यूज किया जाएगा। जैसे मैंने कंट्रोल प्लस प्रेस किया और डब्ल्यू को प्रेस कर दिया, ये देखो क्लोज हो गया वो पेज हमारा। तो ये होता है कंट्रोल प्लस डब्ल्यू। तो वापस हम लाते हैं उसको, ये देखो ये रही हमारी फाइल, इसको ओपन कर लिया हमने। अब हम नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं, हमारे पास क्या आता है, कंट्रोल प्लस एक्स, मतलब कंट्रोल प्लस एक्स क्या होता है, सिलेक्टेड टेक्स्ट और इमेज को काटने के लिए। ये देखो दोस्तों यहाँ पे जैसे हमारे पास ये टेक्स्ट है, इसको हमें कहाँ लाना है, यू के जस्ट नीचे लाना है। तो हमने इसको क्या किया, कंट्रोल प्लस एक्स करो या फिर राइट क्लिक करके कट करो। तो हमने क्या किया, इसको पहले हमने इसको पूरे को सिलेक्ट किया और कंट्रोल एक्स से करते ये क्या हो गया, कट हो चुका। लेकिन कट के साथ दोस्तों क्या हो चुका है, कॉपी भी हो चुका है। अब यहाँ पे जैसे हम लाकर उसको पेस्ट करना है हमें, तो कंट्रोल वी किया है, देखो आ गया यहाँ पे। ये होता है आपका कट और पेस्ट होता है। ठीक है दोस्तों, अब आगे बढ़ते हैं, हमारे पास क्या आता है, कंट्रोल प्लस वाई, मतलब अंडू किए हुए टेक्स्ट को पुनः प्राप्त करने के लिए। जैसे देखो दोस्तों, मैं दोनों को एक साथ समझा देता हूं आपको। देखो कंट्रोल जेड क्या होता है, डिलीट किए हुए टेक्स्ट को पुनः प्राप्त करना। ये देखो ये टेक्स्ट था हमारा, इसको हमने क्या कर दिया, ये देखो हमने यहां से इसको काट दिया। अब आपको ये वापस चाहिए, वापस चाहिए तो आप क्या करोगे, कंट्रोल प्लस जेड प्रेस करोगे आप। ये देखो आगे आपका। अब आप करोगे नहीं मेरे को तो ये चाहिए ही नहीं था, गलती से आ गया। तो अब इसको अंडू किए, हमने क्या किया था, अब इसको अंडू किया था कंट्रोल प्लस जेड से। अब इसको हमें चाहिए ही नहीं था, गलती से आ गया अंडू ये। अब हम क्या करेंगे, कंट्रोल प्लस वाई से इसको अंडू किए हुए टेक्स्ट को वापस लाने के लिए यूज किया जाता है। ये देखो कर दिया उसको, मतलब अंडू किए हुए चीज को वापस पहली पोजीशन में लाने के लिए किसका यूज किया जाता है, कंट्रोल प्लस वाई का यूज किया जाता है। ठीक है दोस्तों, आई होप दोस्तों आपको सभी शॉर्टकट की काफी अच्छी तरीके से समझ में आ गई होंगी। अगर दोस्तों आपको कोई भी शॉर्टकट की में कोई प्रॉब्लम लगे तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बता सकते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक जरूर करना और जितना हो सके इसको शेयर करना। ठीक है दोस्तों, जल्दी मिलते हैं एक नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।